ये उन्होंने बताया कि देखिए किस तरह से ये हड़िया दारू पहले जो महिला है ग्रामीण झारखंड की ग्रामीण महिला वह बेचती थी, लेकिन अब ये JSLPS के तहत वह किस तरह से समृद्ध हो रही है, वह किस तरह से पलाश मार्ट से जुड़ रही है और उनके हाथों से बनाए गए जो सामान हैं वह अमेजन पर भी बिक रहे हैं। 26 जनवरी को ranchi के मोराबादी मैदान में झारखंड सरकार के अलग अलग विभागों द्वारा कई झांकियां प्रस्तुत की जानी है। उन्हीं में से एक झांकी आपको रूरल डेवलपमेंट यानी कि ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से जो झांकी निकलनी है वह हम दिखा रहे हैं और इसके बारे में बता रहे हैं। देखिए ये आपको भव्य एक महिला दिख रही होंगी और उसके दोनों तरफ ये जो आप पंख देख रहे हैं, विंग देख रहे हैं, ये दरअसल दर्शाने और बताने की कोशिश की गई है कि ग्रामीण विकास विभाग के JSLPS के तरफ से या उनके सपोर्ट से एक ग्रामीण महिला को किस तरह से सशक्त किया जा रहा है। अभी हालांकि ये काम चल ही रहा है, अभी अलग अलग जो का, कारीगर आए हैं इसे बनाने, सजाने और संवारने में लगे हैं। ये जब बन जाएगा और इसकी झांकी जब कल प्रस्तुत होगी तब आप भव्य रूप से देखकर समझ सकते हैं कि आखिर ये क्या कुछ इस झांकी के माध्यम से सरकार मैसेज देना चाहती है, जनता को बताना चाहती है। हमारे साथ JSLPS के विकास कुमार हैं। विकास जी थोड़ा सा इधर आ जाइएगा। ये जो महिला हाथ उठाकर है, ये क्या मैसेज है और इसके दोनों तरफ पंख?
देखिए सनी, मैं आपको बता दूं कि ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत JSLPS जो है वो महिला सशक्तिकरण के लिए राज्य में काम कर रही है और इस झांकी में हम लोगों ने बेसिकली दो इनिशिएटिव्स को, जो झारखंड सरकार की इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव्स है, महिला फूलो झानो आशीर्वाद अभियान और पलास ब्रांड, इसको हम लोग दिखाने का इसमें प्रयास कर रहे हैं कि कैसे ग्रामीण महिलाएं पलास ब्रांड के जरिए आत्मनिर्भरता के पथ पर आगे बढ़ रही हैं। वहीं फूलो झानो आशीर्वाद अभियान के जरिए वैसी महिलाएं जो हड़िया दारू बिक्री से जुड़ी हैं एवं निर्माण से जुड़ी हैं, जो बेसिकली एक कुप्रथा के जैसा प्रतीत होता है कि हमारी माँ बहनें जो हैं ऐसे प्रोफेशन से भी जुड़ी हुई हैं, उनको इस प्रोफेशन से दूर करके और सशक्त आजीविका से जोड़ने के लिए भी हम लोग इनिशिएटिव लिए हैं। तो इन दोनों इनिशिएटिव्स को हम लोग दिखा रहे हैं कि कैसे अलग-अलग इनिशिएटिव्स के जरिए महिलाओं के सपनों को एक पंख देकर हम लोग जो है उनको उद्यमिता और आत्मनिर्भरता के पथ पर आगे ले जा रहे हैं।
मतलब ये एक ग्रामीण महिला है जो सशक्त हो रही है और जो ये अलग अलग विंग है, अभी कलर होंगे इसमें बहुत।
जी, ये ग्रामीण महिला है और ये सखी मंडल से जुड़ी हुई महिला है। सखी मंडल इनका पावर है जिसके जरिए, जिन उस संगठन की शक्ति के जरिए ये महिलाएं अपने गांव को भी सशक्त बना रही हैं, समाज को भी सशक्त बना रही हैं और झारखंड को समृद्ध बनाने में एक महत्वपूर्ण रोल अदा कर रही हैं।
अंदर और क्या क्या चीज़ है ये, क्या बन रहा
देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो डिपिक्शन है जहाँ हम लोगों ने दिखाया है कि हड़िया दारू बिक्री करने से जो महिलाएं जुड़ी हैं उन महिलाओं को अब ऐसी आजीविका से जिसमें सम्मान नहीं है, सम्मानजनक आजीविका में हम लोग जोड़ रहे हैं। और ये जो ट्री बन रहा है, ये जो ट्री बन रहा है, इस ट्री पर हम लोग वो सारा कुछ दिखाएंगे कि जैसे झारखंड में वनोपज आधारित आजीविका हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, खेती से महिलाओं को जोड़ रहे हैं, पशुपालन से जोड़ रहे हैं, उनको माइक्रो लोन्स अवेलेबल कराकर उनको जो है हम लोग इंटरप्राइज से जोड़ रहे हैं ताकि वो उद्यमी भी बने, सफल उद्यमी उद्यमी के रूप में वो काम करें। उनको इंटरेस्ट फ्री लोन देने का हम लोगों ने प्रोविजन शुरू किया एस में जोड़कर। उनके काउंसलिंग की व्यवस्था है ताकि उनको काउंसल किया जा सके कि ये रोजगार आपके लिए ठीक नहीं है, आप इस रोजगार से जुड़िए।
ये हो गया पलास।
जी, उसके बाद हम लोगों ने जैसा बताया मैंने आपको कि पलास ब्रांड जो है वो रूरल वीमेन को एक बड़ा प्लेटफॉर्म दे रहा है, सखी मंडल की महिलाओं को। तो पलास ब्रांड के जरिए महिलाएं जो हैं फार्म से लेकर और मार्केटिंग तक सारा कुछ खुद से कर रही हैं और पलास ब्रांड उसको एक बड़ा बाजार से जोड़ रहा है, पहचान दे रहा है। महिलाएं खेती करती हैं, फिर कलेक्टिवाइजेशन उनके इंस्टीट्यूशन के जरिए होता है, एक जगह पर हम लोग कलेक्टिवाइजेशन को दिखाएंगे, फिर हम लोग दिखाएंगे कि वो कैसे उसको प्रोसेसिंग करती हैं।
ये ऊपर ये सारा ये चीज़।
ये ये कलेक्टिवाइजेशन है, ये उनका प्रोसेसिंग सेंटर होगा। यहाँ पर वो वो जो कलेक्ट करते हैं जो इंस्टीट्यूशंस, कोई भी सामान चाहे वो दाल हो, तेल हो, लेमन ग्रास हो, वो सब यहाँ पर डिपिक्ट होगा। उसके आगे कैसे लेमन ग्रास का तेल निकलता है, दाल का प्रोसेसिंग होता है, दाल मिल चलता है, वो सारा वहाँ महिलाएं करके दिखाएंगी। और लास्ट में वो पलास मार्ट का स्टोर रहेगा जिसमें इन महिलाओं के द्वारा प्रोड्यूस किए हुए सारे प्रोडक्ट्स, चाहे वो हनी हो, दाल हो, राइस हो, जीरा फुल राइस हो, मड़ुआ का आटा हो, तेल हो, उन वो और बहुत सारे जो लेमन ग्रास ऑयल से लेकर सिट्रोनेला ऑयल, ये सारे चीज़ उन पलास मार्ट स्टोर में लगेंगे। और हम लोग एक कटआउट भी लगा रहे हैं पलास मार्ट मोबाइल ऐप का, ताकि लोग ये जान सकें कि उनके झारखंड की ग्रामीण महिलाओं के द्वारा निर्मित उत्पाद इस मोबाइल ऐप के जरिए वो अपने घर बैठे ऑर्डर करके अपने घर में मंगा सकती हैं। वाजिब कीमत पर उत्तम गुणवत्ता वाले सखी मंडल की महिलाओं द्वारा निर्मित ये उत्पाद लोगों के लिए अवेलेबल है मार्केट में।
तो बिल्कुल देखिए, ये ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत जो JSLPS है उसके तरफ से ये भव्य झांकी बनाया गया है, अभी तैयार ही हो रहा है। और इसके माध्यम से दरअसल मकसद ये है कि गांव देहात में हड़िया दारू बेचने वाली महिला किस तरह से JSLPS से जुड़कर सशक्त हो रही है, वह दिखाने की कोशिश है। और उन्होंने बताया कि किस तरह से पलास मार्ट के जरिए जो गांव घर में पलास मार्ट बने हैं उसमें इन महिलाओं का ब्रांड जो है पहुंच रहा है और उसकी अच्छे से मार्केटिंग हो रही है और वह लोगों तक पहुंच रहा है। ये उन्होंने बताया कि देखिए किस तरह से ये हड़िया दारू पहले जो महिला है ग्रामीण झारखंड की ग्रामीण महिला वह बेचती थी, लेकिन अब ये JSLPS के तहत वह किस तरह से समृद्ध हो रही है, वह किस तरह से पलास मार्ट से जुड़ रही है और उनके हाथों से बनाए गए जो सामान हैं वह अमेजन पर भी बिक रहे हैं। यानी कि ग्रामीण परिवेश में पलने वाली महिलाओं के हाथ से बनने वाली चीज़ें अब देश विदेश तक पहुंच रही है। और यही मकसद है इस झांकी के जरिए जो जनता तक बताने और पहुंचाने की कोशिश सरकार की तरफ से इस 26 जनवरी को की जाएगी और उससे पहले ये दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in.
Like, share, and.